Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, जो कि आपका क्वेश्चन नंबर 23 है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर आपका 23 है। तो अब तक हमने 1 से लेकर 22 तक, ठीक है, डिस्कस कर लिए। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका 23 का, ठीक है, जो कि आपसे पूछ रहा है कि डीएनए की द्विकुंडलित संरचना से आप क्या समझते हैं, चित्र द्वारा स्पष्ट कीजिए, ठीक है। क्या है आपका डीएनए, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है, क्या है आपका डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड की द्विकुंडलित, जिसे हम क्या कहते हैं, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर कहते हैं। क्या कहते हैं, डबल हेलिक्स, यानी कि इसमें दो स्टैंडर्ड आपके कुछ इस तरह से पाए जाते हैं, ठीक है। तो इस क्या कह रहा है, इस संरचना से आप क्या समझते हैं, मतलब संरचना के बारे में बताना है आपको किस तरह से इसकी संरचना होती है, क्या क्या इसमें आपका डीएनए में पाया जाता है और वो किस तरह से अरेंज रहता है, ठीक है। उसको क्या करना है, चित्र द्वारा स्पष्ट करना है, ठीक है, चित्र की सहायता से आपको इसके बारे में लिखना है, ठीक है। चलिए शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर प्रेस कर लें, जिससे कि हर तरह का वीडियो आपके लिए मिलता रहे, ठीक है। जो भी वीडियो यहाँ अपलोड हो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आप तक पहुँचता रहे, ठीक है, किसी भी प्रकार का कोई वीडियो आपसे मिस ना हो, ठीक है। सभी आपके एजुकेशन से संबंधित वीडियो यहाँ पर अपलोड की जाती हैं, ठीक है, जो आपके एजुकेशन के लिए हेल्पफुल रहने वाली है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 डीएनए के बारे में, ठीक है। डीएनए हमने सबसे पहले इसके लॉन्ग आंसर में पढ़ा था, ठीक है। लॉन्ग आंसर में हमने डीएनए को डिटेल से पढ़ा है, ठीक है, डीएनए को डिटेल से पढ़ा है, ठीक है, लॉन्ग आंसर में। अगर आपने लॉन्ग आंसर नहीं देखा है तो आप उसको देख लें, ठीक है, वो समझ में आ गया तो ये आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो डीएनए की अगर हम बात करें तो डीएनए क्या होता है आपका, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। क्या होते हैं आपके डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, यानी कि जो आपके आरएनए और डीएनए होते हैं ये क्या होते हैं आपके अमीनो अम्ल ही होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं आपके अमाइनो एसिड ही होते हैं, ठीक है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। अब इसका जो न्यूक्लिक नाम पड़ा है, ठीक है, ये न्यूक्लियस में पाए जाने के कारण, ठीक है, किसमें, न्यूक्लियस में पाए जाने के कारण इसका नाम क्या रख गया, न्यूक्लियस रख दिया था, ठीक है। क्या रख दिया था, न्यूक्लियस रख दिया था, ठीक है। अब अम्ल क्यों रख दिया भाई, इसको एसिड क्यों कह दिया, इसकी प्रकृति कुछ कैसी थी, इसकी प्रकृति कुछ एसिड टाइप की थी, या ये कैसे थे, कुछ खट्टे टाइप थे, ठीक है, तो इसलिए इनका नाम क्या रख दिया, एसिड रख दिया, ठीक है। इनमें प्रोटीन आपका नहीं पाया जाता है, ठीक है। क्या नहीं पाया जाता आपका, फास्फोरस ग्रुप आपका पाया जाता है, ठीक है, फास्फेट समूह।
सल्फर आपका नहीं पाया जाता है। तो इसी आधार पर जो है इसका नामकरण हुआ है। इसको एसिड क्यों कहा है, न्यूक्लियस क्यों, न्यूक्लियस बीच में क्यों आ गया है, ठीक है, और डीऑक्सीराइबोज क्यों आ गया, ठीक है। डीऑक्सीराइबोज मतलब इसमें जो आपका शर्करा होता है, ठीक है, शर्करा आपका जो पेंटोज शर्करा होता है, हमने कई बार इसको जाना है, जो आपका पेंटोज शर्करा होता है उसमें कार्बन नंबर 2, ठीक है, कार्बन नंबर 1 ये हो गया आपका, कार्बन नंबर 2 ये हो गया, ठीक है। तो इस पर क्या होता है, यहाँ पर OH ना पाया जाकर क्या पाया जाता है, केवल H पाया जाता है। ये ऑक्सीजन आपका यहाँ से रिमूव हो जाता है, ठीक है। जब ये किसी दूसरे अन्य मॉलिक्यूल के साथ में कंबाइन करता है या बॉन्डिंग करता है तो यहाँ का ऑक्सीजन जो है हट जाता है, तो ये कैसा हो जाता है, इसका डीऑक्सीजनेशन हो जाता है, और इसी को कहते हैं हम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं डीएनए की। कह रहा है प्रयोगों के आधार पर यह माना गया है कि प्रत्येक डीएनए अणु दो लंबी पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना होता है। किसका बना होता है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड, ठीक है, किसका, पॉलीन्यूक्लियोटाइड, मतलब कि न्यूक्लियोटाइड आपके कितने होते हैं इसमें, दो न्यूक्लियोटाइड की, ठीक है, कितनी, तो यहाँ पर लिखा है डीएनए के अणु दो लंबी पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना होता है। तो हमने पढ़ा था जो न्यूक्लियोटाइड होता है आपका वो क्या होता है, एक हमने पढ़ा था न्यूक्लियोसाइड और दूसरा पढ़ा था हमने न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोसाइड में हमने क्या पढ़ा था, न्यूक्लियोसाइड में हमने क्या पढ़ा था, इसमें हमने जाना था कि इसमें आपका एक शुगर होता है, क्या होता है आपका, इसमें एक शुगर होता है, प्लस आपका दूसरा क्या होता है इसमें, इसमें आपका एक होता है नाइट्रोजनस बेस, ठीक है, क्या होता है, शुगर और नाइट्रोजनस बेस, तो ये मिलके क्या बनाते हैं आपका न्यूक्लियोसाइड बनाते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें न्यूक्लियोटाइड की, ठीक है, किसकी, न्यूक्लियोटाइड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर लिख दे रहा हूं मैं NT, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड। तो न्यूक्लियोटाइड जो होता है वो आपका न्यूक्लियोसाइड प्लस आपका फास्फेट ग्रुप होता है, क्या होता है आपका NS, ठीक है, न्यूक्लियोसाइड प्लस आपका क्या होता है PG, ठीक है, फास्फेट ग्रुप। तो NS क्या होता है आपका, शुगर प्लस नाइट्रोजन बेस। तो यहाँ पर NT बराबर क्या हो जाएगा, NT जो कि आपका न्यूक्लियोटाइड है, तो NT बराबर क्या हो जाएगा, NS की जगह पे क्या आ जाएगा आपका शुगर प्लस नाइट्रोजनस बेस। तो यहाँ लिख दो शुगर, शुगर प्लस आपका क्या आ जाएगा NB nitrogenous base plus आपका क्या है ये PG आपका किसमें, NT में, तो यहाँ पर क्या लिख दो PG, जिसे हम फास्फेट ग्रुप कहते हैं। तो ये तीनों मिलकर किसका फॉर्मेशन करते हैं आपका न्यूक्लियोटाइड का, ठीक है, किसका, न्यूक्लियोटाइड का, जिसमें आपका शुगर भी होता है, नाइट्रोजनस बेस भी होता है और आपका फास्फेट ग्रुप भी होता है, ठीक है। तो इन तीनों से क्या बनता है आपका न्यूक्लियोटाइड। लेकिन ये क्या कह रहा है, कि दो लंबी पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना होता है, ठीक है। क्या? डीएनए। तो डीएनए में आपका क्या हो जाएगा? डीएनए क्या कह रहा है, इसमें दो आपके न्यूक्लियोटाइड होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? दो न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड, ठीक है, बहुत सारे इसमें न्यूक्लियोटाइड मिले रहेंगे, ठीक है। उनकी दो लंबी पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का जो है बना होता है, जो एक घुमावदार सीढ़ी के समान लिपटकर डीएनए अणु बनाते हैं, ठीक है। क्या जो आपके पॉलीन्यूक्लियोटाइड है वो किस तरह से मिलकर, कुछ इस तरह से, ठीक है, सीढ़ी के समान घुमावदार लिपटकर, ठीक है, क्या करते हैं, कह रहा सीढ़ी के समान लिपटकर डीएनए अणु बनाते हैं। तो ये कुछ इस तरह से आपने सीढ़ी के समान लिपटे रहते हैं और डीएनए का फॉर्मेशन कर देते हैं, ठीक है। कह रहा है सीढ़ी के दोनों स्तंभों की रचना प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड के फास्फेट तथा डीऑक्सीराइबोज अणु से होती है। अब जो आपका सीढ़ी है, ठीक है, मान लो इसका जो स्तंभ होते हैं, ठीक है, स्तंभ जैसे हम सीढ़ी पे चढ़ते हैं तो उसमें जो डंडे लगे होते हैं उनकी बात कर रहा है। तो सीढ़ी के दोनों स्तंभों की रचना प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड के फास्फेट तथा डीऑक्सीराइबोज अणु से होती है, ठीक है। जो डंडे आपके साइड से लगे रहते हैं, ठीक है, उनकी बात कर रहे हैं। जो आपके डंडे साइड से लगे रहते हैं उनकी रचना किससे होगी, आपके क्या क्या है आपका पॉलीन्यूक्लियोटाइड और फास्फेट का डीऑक्सीराइबोज अणु से मिलकर होती है। सीढ़ी के दोनों स्तंभों को जोड़ने वाले डंडे, ठीक है, जिन्हें हम क्या कहते हैं, डंडे कहते हैं, ठीक है। तो सीढ़ी के दोनों स्तंभों को जोड़ने वाले डंडे, ठीक है, मान लो इस तरह के जो आपके डंडे होते हैं, ठीक है, दोनों स्तंभों को क्या कर रहे हैं, ये जोड़ रहे हैं। प्यूरिन व पिरिमिडीन क्षारकों के बने होते हैं। किसके बने होते हैं? प्यूरिन व पिरिमिडीन क्षारक के बने होते हैं, ठीक है। प्यूरिन में आपका क्या पाया जाता है, एडेनिन और ग्वानिन, जबकि पिरिमिडीन में हमने क्या पढ़ा था, पिरिमिडीन में हमारा होता है साइटोसिन और थाइमिन, ठीक है, डीएनए के लिए। आरएनए के लिए आपका थाइमिन की जगह पे यूरेसिल आ जाता है। अच्छा चलिए, ठीक है। अब ये क्षारक जोड़े परस्पर हाइड्रोजन बंधों द्वारा जुड़े रहते हैं। अभी जो आपके नाइट्रोजन क्षारक जोड़े होते हैं वो किससे लगे रहते हैं, आपके हाइड्रोजन बंध द्वारा, ठीक है, ए और टी, ठीक है। जैसे आपका एडेनिन थाइमिन से लगा रहता है, ठीक है, एडेनिन किससे लगा रहता है आपका, थाइमिन से। मान लो यहाँ क्या आपका एडेनिन जो किससे लगे रहेगा, थाइमिन से, ठीक है। तो एडेनिन और थाइमिन दो हाइड्रोजन बंधों द्वारा जुड़ा रहता है, जबकि आपका क्या होता है, ग्वानिन और साइटोसिन ये तीन हाइड्रोजन बंधों द्वारा जुड़ा रहता है, ठीक है। ये क्या लिख गया आपका, हाइड्रोजन बॉन्ड, ठीक है। तो याद रखना कि जो आपका एडेनिन और थाइमिन होता है वो दो हाइड्रोजन बंधों द्वारा जुड़ा रहता है, जबकि आपका ग्वानिन और साइटोसिन होता है ये आपका तीन बंध द्वारा जुड़ा रहता है, ठीक है। कितने बंध द्वारा आपका तीन जो है हाइड्रोजन बंध इसमें लगे रहेंगे, ठीक है। चलिए कह रहा दो श्रृंखलाओं के क्षारक इस क्रम में होते हैं कि एक श्रृंखला का एडेनिन, ठीक है, किस तरह से होते हैं कि एक श्रृंखला का क्या होगा आपका एडेनिन क्षारक और दूसरी श्रृंखला का, एक श्रृंखला का एडेनिन क्षारक ए दूसरी श्रृंखला के थायमीन क्षारक के सामने हो, व ग्वानिन क्षारक जी साइटोसिन क्षारक के सामने हो, ठीक है। तो हमें इनका पेयर इनको इस तरह से अरेंज करना है कि पहली श्रृंखला का क्षारक एडेनिन दूसरी श्रृंखला के क्षारक थायमीन क्षारक के सामने हो और ग्वानिन क्षारक कहाँ हो, साइटोसिन क्षारक के सामने हो, ठीक है। याद रहेगा, एडेनिन आपका किसके सामने हो, थायमीन के सामने, और ग्वानिन आपका किसके सामने हो, साइटोसिन के सामने होगा, ठीक है, ठीक है। एडेनिन थायमीन के सामने हो जाएगा आपका और ग्वानिन आपका साइटोसिन के सामने हो जाएगा, ठीक है। इतना कहने का मतलब है एडेनिन और थायमीन परस्पर दो हाइड्रोजन बंधों के द्वारा जुड़ा होता है, ठीक है। एडेनिन और थायमीन किसके कितने बंधों द्वारा जुड़ा रहता है, दो बंधों द्वारा। और ग्वानिन तथा साइटोसिन परस्पर तीन हाइड्रोजन बंधों द्वारा, कितने बंधों द्वारा, तो जी और सी ये दोनों आपस में तीन हाइड्रोजन बंधों द्वारा जुड़े रहते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह से, ठीक। आप देखो थोड़ा सा और इसमें पढ़ लें, उसके बाद हम स्ट्रक्चर को देखते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। चलिए ठीक है, जुड़ा रहेगा। आप कह रहा है जुड़े रहते हैं। डीएनए की डबल हेलिक्स संरचना चित्र में दर्शाई गई है, ऊपर अभी हम इसको देखेंगे, ठीक है। पहले इसमें जो थ्योरी है इसी के आधार पर आपका स्ट्रक्चर बना हुआ है, ठीक है। तो थ्योरी पढ़ लेंगे तो स्ट्रक्चर हमें आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए, कह रहा है प्रत्येक हेलिकल घुमाव की दूरी कितनी होती है, 34 एंगस्ट्राम होती है। कितनी होगी आपकी, 34 एंगस्ट्राम, ठीक है। एक घुमाव की, मान लो यहाँ से शुरू हुआ घुमाव, अब आपके यहीं पे आ गया, ठीक है। यहाँ से एक घुमाव हो गया तो यहाँ से आपकी यहाँ तक की दूरी कितनी होगी, 34 एंगस्ट्राम होगी, ठीक है। कह रहा जो कि न्यूक्लियोटाइडों के 10 जोड़ों को समाहित करने के लिए उपयुक्त होती है, यानी कि इतनी दूरी में आपके न्यूक्लियोटाइड के 10 पेयर आ सकते हैं, ठीक है। कितने पेयर आ सकते हैं आपके, 10 पेयर, यानी कि 10 जोड़े आपके आ सकते हैं, ठीक है। किसके, न्यूक्लियोटाइड के, ठीक है, खत्म। अब चलिए हम देखते हैं स्ट्रक्चर क्या कह रहा है आपका। ये आ गया आपका स्ट्रक्चर, ठीक है। छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा, चलिए ये है, ठीक है। तो ये है आपका क्या है, एक सामान्य डीएनए अणु की द्विगुणित हेलिक्स संरचना। क्या है, सामान्य डीएनए की द्विगुणित हेलिक्स संरचना, ठीक है। अब देखो ये जो आपके इस स्ट्रैंड होते हैं, ठीक है। कितने स्ट्रैंड है आपके? दो, एक स्ट्रैंड ये, एक स्ट्रैंड ये, ठीक है। ये जो साइड में लगे रहते हैं, ठीक है, ये जो आपका साइड वाला स्ट्रैंड है इसमें कुछ आपको संरचना इस तरह की दिखाई दे रही है। ये क्या है आपके? न्यूक्लियोटाइड चेन है। क्या आपके? न्यूक्लियोटाइड चेन, ठीक है, जो कि साइड वाले डंडों को बनाती है, उनका फॉर्मेशन करती है, ठीक है। जो आपके साइड वाले डंडे होते हैं, ठीक है, सीढ़ी के समान हमने मान लिया, क्या मान लिया, ये सीढ़ी है, इसके समान जो बाहरी डंडे होते हैं आपके, इनका फॉर्मेशन किससे होता है? आपका न्यूक्लियोटाइड की लंबी श्रृंखला से होता है, ठीक है। अब इसके अंदर की अगर हम बात करें, ठीक है, किसके, इनके अंदर की अगर हम बात करें तो इनके अंदर जैसे सीढ़ी में आपके पगडंडे पाए जाते हैं या डंडे पाए जाते हैं जिन पे हम एक एक करके चढ़ते हैं, उनका फॉर्मेशन किससे होता है? इनका फॉर्मेशन आपका किससे होता है? नाइट्रोजनस बेस से होता है। किससे होता है भाई? नाइट्रोजनस बेस से होता है, ठीक है, जो कि आपका क्या होता है? एडेनिन होता है, थायमिन होता है, ग्वानिन होता है और आपका क्या होता है? साइटोसिन होता है, ठीक है। तो इनसे मिलकर क्या होता है? पगडंडे आपके बने रहते हैं, ठीक है। तो ये मान लो हमने क्या ले लिया यहाँ से कुछ सूक्ष्म संरचना, ठीक है, जिसका गहन अध्ययन या मान लो इसका स्पेक्ट्रो किसी आपका सूक्ष्मदर्शी द्वारा इसका अध्ययन किया गया है, जिससे कि आपका पता लग जाएगा कि इनके बीच में क्या क्या आपका बना होता है, ठीक है। तो यही बना होता है आपका सल्फर, फास्फोरस, सल्फर, ये एक श्रृंखला रहती है जो कि आपके साइड वाले पगडंडों या साइड वाले डंडों का निर्माण करती है। इसके अंदर क्या पाया जाता है? न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। तो एडेनिन हमेशा थायमीन के सामने रहेगा और ग्वानिन हमेशा साइटोसिन के सामने रहेगा, ठीक है। एडेनिन और थायमीन के बीच में डबल हाइड्रोजन बॉन्ड होगा, जबकि साइटोसिन और ग्वानिन के सामने, साइटोसिन और ग्वानिन में हमेशा कितने बॉन्ड पाए जाएंगे? 3 हाइड्रोजन बॉन्ड पाए जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा है ए, ए बोले तो एडेनिन, क्या है आपका? ए एडेनिन है आपका। पी क्या है आपका? फास्फेट डाइस्टर, क्या है आपका? फास्फेट डाइएस्टर, ठीक है, जो आपका पी लिखा हुआ है, ठीक है, क्या है? Phosphate diester. S आपका क्या है? Sugar deoxyribose. S है क्या आपका? शुगर है, लेकिन कौन सा है आपका? डीऑक्सीराइबोज शुगर है यहाँ पर, ठीक है, कौन सी है? Deoxyribose sugar. तो यहाँ पर सी और जी के सामने, सी और जी में कितने बॉन्ड है आपके? 3, ठीक है। तो ग्वानिन साइटोसिन पेयरिंग, ठीक है, क्या हो रहा है यहाँ पर? ग्वानिन और साइटोसिन की पेयरिंग हो रही है, जो कि 3 हाइड्रोजन बंध द्वारा ये आपस में जुड़े रहते हैं। ए और टी तो क्या है? एडेनिन थायमीन पेयरिंग। तो ए और टी में क्या है आपका? एडेनिन और थायमीन के जोड़े बने हुए हैं, जो हमेशा कितने बंध द्वारा जुड़े रहते हैं? 2 हाइड्रोजन बंध द्वारा जुड़े रहते हैं, ठीक है, 2 हाइड्रोजन बॉन्ड। अब इसका अगर हम स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से देखें, ठीक है, सेम है। इसमें हमने क्या करा है, किसी एक पर्टिकुलर भाग को लेकर उसके अंदर कौन कौन से आपके ग्रुप पाए जाते हैं, ठीक है, उनको स्टडी किया है। अब हम क्या करेंगे, मान लो किस तरह से आपका पूरा जो है डीएनए की संरचना है वो किस तरह से होगी उसके बारे में इधर जाना है, ठीक है। तो ये क्या है आपका एक स्टैंडर्ड है, ठीक है, ये मान लो, और ये क्या है आपका डार्क वाला है, ये क्या है आपका सेकंड स्टैंडर्ड है, ठीक है। तो इसमें कितने स्टैंडर्ड हो गए आपके, स्टैंड आपके दो हो गए, ठीक है। कितने स्टैंड हो गए आपके, दो स्टैंड हो गए, ठीक है। पहला आपका ये है और सेकंड आपका ये है, ठीक है। तो कितने हैं, दो स्टैंड, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, द्विगुणित या डबल हेलिक्स। क्या कहते हैं, डबल हेलिक्स या द्विगुणित। अब इसमें जो बीच में हमने पढ़ा था पगडंडे आपके किसके बने होते हैं, पगडंडे आपके नाइट्रोजनस बेस, ठीक है, जो कि एडेनिन, थायमिन, ग्वानिन और साइटोसिन के लगे रहते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें, हमने पढ़ा था कि एक घुमाव में, ठीक है, या एक पूरे चक्कर की लंबाई कितनी होती है, लगभग आपकी 34 एंगस्ट्राम होती है, ठीक है। तो मान लो आपका यहाँ से शुरू हुआ, यहाँ से शुरू हुआ, चलते चलते आपका कहाँ आ जाएगा, ये आपका यहीं पे आ जाएगा, ठीक है। कहाँ पे आ जाएगा, मान लो आपका बीच से शुरू हुआ है तो चलते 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 आपका यहीं पे खत्म होगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी आपकी कितनी हो जाएगी, यहाँ से यहाँ तक की कुल दूरी आपकी 34 एंगस्ट्राम हो जाएगी, ठीक है। 34 एंगस्ट्राम, ये एंगस्ट्राम लिखा है, ठीक है। तो 34 एंगस्ट्राम हो जाएगी किसी एक पूरे घुमाव की दूरी। अब इसमें क्या होता है, हमने पढ़ा था कि एक पूरे घुमाव में कम से कम आपके 10 पेयर आने की क्षमता होती है, ठीक है। कितने पेयर, 10 पेयर, किसके, आपके नाइट्रोजनस बेस के, ठीक है। तो ये क्या, या 1 pair, 2 pair, 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक है। तो 10, लगभग आपके 10 पेयर जो है आपके इसमें समा सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से अब आपका दूसरा हेलिक्स यहाँ से शुरू हो जाएगा, ठीक है, तो उसमें भी आपके 10 पेयर आ जाएंगे, ठीक है। तो इसी तरह से क्या होता है, आपका डीएनए जो है बना होता है, ठीक है, एक लंबी श्रृंखला में अरेंज रहता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका डीएनए, ठीक है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। क्या पूछ रहा था आपसे, डीएनए की द्विकुंडलित संरचना से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो ये था आपका डीएनए की द्विकुंडलित संरचना और चित्र द्वारा क्या किया था, इसको स्पष्ट किया था, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा आपको डीएनए, ठीक है, डीएनए, ठीक है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए thanks for watching and share the video.